आप सभी का विएर्चु पार्च्वह व्यरथ वार्फ स्वार बार। जयसा कि आप सभी को व्रिध होगा ही जो सेंट्ररल उनिस्टी मिजनी मैं केंद्रिये विश्वविध्याले फेंद्री विश्विध्यालातों की आप एकल परिक्षा हो रही है जिसमें इस एकल जो परिख्षाएं हैं उसमें कई सारे विश्विध्य मैं सभी को एक साहत करके एक परिख्षा हो रही है तो हम लोग यहाहं पर प्रिख्या हो रही है सिवयडी जो पिजडी मैंस्ण कूरी आधान seconds उस संस्क닉 विशय को लें तो जैसा कि आप देख पार होंगे हमाले पीशे, बोड पे संस्कृत का जो श्लेवस है, CVT के अनुपूल, CVT के अनुशार जो श्लेवस है, वो श्लेवस का हम लोग आज फुली बोड डिस्क्रिसन करने के चर्चार करेंगे, ठीक है, लिखा है CVT, क्या है CVT, तो अब CVT में स श्लेवस पर संस्कृत P.E.Q.P 14, ये इसका Code है, क्या है Code, संस्कृत के श्लेवस के लिए CVT का संस्कृत का उसका बोड जो पहली इकाई है, उस पहली इकाई के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं, और पहली इकाई का है, संस्कृत साहित का यदिहास, सबसे पहले जो पहली क्फिर्ट का परिफ्यावर्य पेपर होगा उसमें जो 25 कोर्स्टन आते हैं और जो सेकेंड को हैंगे वह संस्कृत के रहेंगे जिसकी जिम्मेदारी कुरह करें पूरी मेरी है आप सभी की बत्याय के नहीं हो आप सभी से निवेतन है अग्र है और आप सभी को यह सुचनावी देढ़ा हो कि बेच्चु पार्चाला का पौर्स सुख को सुखा है संस्प्रिट का इसलिए आप लोग सिल्ग शी जोइन थे ठीक है आई हम दो स्ले वेदांग डर्सन ग्रामाया और ग्रावारत पुरान आजी इस यह सब इसमें हमको कफ़ कवर करना है क्या तो हैं अब जानते हैं आप आपने पड़ेगा और लुट सन्षा उटिक और बीडांग दिया है जो शे इन चे बारे अजे वेदान को कि भारे आपको बिद्वत प्यारी करने पड़ेगी इधर आता है दर्शन मात्रिक देने से आपका तीन नास्तिक दर्शन और शी आस्तिक दर्शन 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 में आपको शांकारिका भी पढ़ने पड़ेगी इसके बार आपको तर्शन दर्शन खरब सतका है और पिर स्तकों आपको तो प्रकम किशने पड़ें है और जल्सने में हसा किस नई लिखा क्यों निखा इसे हुआ क्या वि्षole ने सुधका है को लेनी पड़ेगी। महाबारा उसके पुरान क्यों कहते हैं है। कितने कितने हैि किस ने लिखा। रचे लॉट मैं रचे यह यह बार्याле यह सब जामकारी आपको त्म खीडिश तीते हैं ऩng résүां कृष्भि पर रृठतियां डिखी आपको कभी दिख रहे कई सारे कवी दिखे होंगे देगा लिखा है कई सारे कभी ओं ये बारे में आपको जानकारी और इन क्यों कि संघर्ष उसमें बढ़ रहा है ठीक है अपने स्लाइट पर चल रहा है इकाई जो यह जो श्लेबस है चार इकाईउ में बटा है पहले इकाई हम लोग देखा के दूसरी काई संस्क्रित जाकन का है संस्तित्याकन आपको शब्द रूप धातु रूप शंदी समास कारा इस्त्री प्रत्य क्रदन तद्धत इत्यादी को देखना पड़ेगा आप लोग समास इत्यादी पढ़े होंगे नहीं पढ़े होंगे तो व्यच्व पार्चाला का जॉइन कोर्स जॉइन कीजिए उसमें शन्सकृत काभविषास्त्र और चंद सास्त्र अब शंद सास्त्र यह यह नगकारिक थो पहले हैं तो कहते हैं भरत भामढददी वामन आंदवर्ण उंतख मौम्मण छेवेंद्र विष्वनात यह आपके अलंकारी के यहां रहाऊ जितने कभी आपको देखाई पड़ने हैं इन सभी कभीओं के बारें में कामि का लक्षन क्या है कामि के हेतु क्या है और इसक्यूल आपको जानकारी लेनी पड़ेगी खिर देंगे आगे आगे लिखा है प्रसिद्धा users ऐसा है आपने प्रसुच प्रसीज़ प्रसुच अवार निस्पत्ती के बादा में पता करना पड़ेगा और रस की निश्पत्ती किस प्रकार से किसके अनुसौर क्या क्या हो सब के बादा में पिर्जानकारी परफ है पुल्द में मेरे चमख जोएley यो संस्क्रित के गृश्य संस्क्रित gdy त सज्षा में पाथ को त्क्राइब मेगदूत है श्रीमत भगवदीता है उसके बाद भर्थारी के नीप सदक है देखें जो नीप सदक है भर्थारी में लिखाया है और हिटो पदेश इस प्रकाल से जो हमारा पार्ड दूसरा था इस दूसरे पार्ड के अनकूल हम लोग लेके आए हैं चुकि